Hi friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel R A trick में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Instagram story mention kaise kare, how to mention Instagram story. दोस्तों आप भी Instagram story किसी भी फ्रेंड के पास मेंशन करना चाहते हैं तो ये वीडियो खास आप ही लोगों के लिए है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही ईजिली तरीके से बताऊंगा जिससे आप अपने Instagram story mention कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक Comment जरूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक R A trick channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों Instagram story mention करने के लिए सबसे पहले दोस्तों हमें Instagram ऐप को ओपन करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं Instagram ऐप ओपन कर चुका हूँ। Instagram ऐप ओपन करने के बाद दोस्तों हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर मिलेगा your story, देख सकते हैं। तो इसी your story पर हमें क्लिक करना है। दोस्तों जैसे हम your story पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी परमिशन हमसे मांगेगा उस सभी परमिशन को यहाँ पर हमें अलाउ कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर मैं अलाउ कर दिया हूँ। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अलाउ कर दीजिए। परमिशन अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारा गैलरी ओपन होगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा गैलरी यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो अब दोस्तों Instagram story को मेंशन करना है। तो अब दोस्तों यहाँ पर हमें उस फोटो या उस वीडियो को चूज कर लेना है जिस फोटो या जिस वीडियो पर हम किसी भी फ्रेंड के पास मेंशन करना चाहते हैं, तो वो फोटो या वो वीडियो यहाँ पर चूज कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों मैं एक फ़ोटो चूज कर लेता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर मैं फ़ोटो चूज कर लिया हूँ। फ़ोटो चूज करने के बाद दोस्तों हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम कुछ एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। जैसे हमें कोई इमोजी लगाना है तो यहाँ पर हम इमोजी लगा सकते हैं। कोई सॉन्ग डालना है तो यहाँ पर हम सॉन्ग डाल सकते हैं। फिलहाल दोस्तों कोई भी सॉन्ग या कोई भी इमोजी हमें नहीं डालना है। अगर आपको यहाँ पर डालना है तो आप यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें ए मिलेगा, देख सकते हैं। और उसी के साइड में यहाँ पर हमें एक गैलरी का आइकन मिलेगा, तो इसी गैलरी वाले आइकन पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें लोकेशन के साइड में यहाँ पर हमें मिलेगा मेंशन, देख सकते हैं। तो इसी मेंशन पर हमें क्लिक करना है। मेंशन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें उस फ्रेंड का यूजर नेम डालना है जिस फ्रेंड को हम story mention करना चाहते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हमें मान के चलिए कि यहाँ पर हमें एक फ्रेंड का यूजर नेम है रियाज रबी। ओके दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर मान के चलिए मुझे इस फ्रेंड को story mention करना है तो यहाँ पर मैं उसका यूजर नेम डाल देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर मैं डाल दिया हूँ यूजर नेम रियाज रॉबी। तो यहाँ पर देख सकते हैं रियाज रॉबी से जितना सारा Instagram यूजर है वो सभी का सभी यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर आपको चूज कर लेना है कि कौन सा फ्रेंड है जिसका यूजर नेम आप यहाँ पर डाले हैं, उस फ्रेंड को यहाँ पर आपको कंफर्म कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रियाज रॉबी है, तो इसके लिए हम इस पर क्लिक करेंगे।
इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है रियाज रॉबी। तो यहाँ पर हम इस पर क्लिक करके इसे जूम भी कर सकते हैं और जूम आउट भी कर सकते हैं। एंड उसके बाद इसे जहाँ पर रखना चाहते हैं वहाँ पर आप इसे फिक्स कर दीजिए। तो जैसे कि हमें यहाँ पर रखना है तो मैं यहाँ पर फिक्स कर दिया हूँ। फिक्स करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें एक एरो का आइकन मिलेगा, देख सकते हैं। तो इसी एरो वाले आइकन पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें शेयर पर क्लिक करना है। शेयर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें डन पर क्लिक करना है। डन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ सेकंड के लिए प्रोसेसिंग लगा, देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मेरा स्टोरी मेंशन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं, मैं ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर Riyaz Robby at the rate Riyaz Robby and यहाँ पर नोटिफिकेशन भी आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन आ चुका है, डिजिटल रियाज मेंशन you, यानी कि डिजिटल रियाज मेरे पास मेंशन किया है, स्टोरी मेंशन किया है, वो नोटिफिकेशन भी आ चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों हम Instagram story mention कर सकते हैं। I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक Comment जरूर कीजिए और चैनल पर आप पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए ट्रिक के साथ। जब तक के लिए बाय।